हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
अगर नेहरू ने I T की जगह मंदिर स्टैचू बनवाए होते तो हम आज मंदिर में घंटा बजा रहे होते। केजरीवाल। सरदार पटेल की प्रतिमा स्टैचू ऑफ लिबर्टी के अनावरण के साथ ही BJP ने अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का बिगुल फूंक दिया है। BJP के कई फायर ब्रांड नेता चुनावी समर में राम मंदिर के नाम पर हिंदू वोटों को साधने में जुट गए हैं। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने साफ कर दिया है कि दिवाली के बाद से ही मंदिर निर्माण का कार्य शुरू हो जाएगा। BJP की मूर्ति और मंदिर की इस राजनीति पर दिल्ली के मुख्यमंत्री एवं आम आदमी पार्टी प्रमुख अरविंद केजरीवाल ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने सिग्नेचर ब्रिज के उद्घाटन के दौरान कहा कि मंदिर, मस्जिद और स्टैचू बनवाने के देश की तरक्की नहीं होती। केजरीवाल ने कहा कि देश की तरक्की हॉस्पिटल, स्कूल और सिग्नेचर ब्रिज बनाने से होगी। केजरीवाल ने पंडित जवाहरलाल नेहरू की तारीफ करते हुए कहा कि देश सौभाग्यशाली है कि जवाहरलाल नेहरू जैसा पहला प्रधानमंत्री था। नेहरू ने एक विजन के साथ देश की नींव रखी। उन्होंने आई I T, B H L और कई इंस्टीट्यूट बनवाए। पंडित नेहरू भी अगर मंदिर और स्टैचू बनवाते तो देश की तरक्की नहीं होती। केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए केजरीवाल ने कहा कि Modi सरकार ने देश को मंदिर और स्टैचू में उलझा दिया है। अगर ये मंदिर या मस्जिद बना रहे होते तो आपको अपने बेटे को मंदिर में पुजारी बनाना पड़ेगा। इसके साथ ही केजरीवाल ने कहा कि यदि विज्ञान, प्रौद्योगिकी और अनुसंधान के ऊपर मंदिरों और मस्जिदों की तरजीह दी गई तो देश पंद्रहवीं सदी में पड़ा रहेगा। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि देश की तरक्की के लिए मंदिर मस्जिद की सियासत से ऊपर उठें।
Mind the news room की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।